नमस्ते, मैं हूँ शाइना एनसी और आप सभी का स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की शुभकामनाएँ और बहुत बहुत बधाई। हमारे देश की स्त्री जो धैर्य संपन्न और प्यार का दूसरा नाम है, कहती है कि हम भी दरिया हैं, हमें अपना हुनर मालूम है, जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। ऐसी हुनरमंद स्त्रियाँ आज हमारे साथ मौजूद है इस कार्यक्रम में, ना सिर्फ एक मंजिल तक पहुँचने के लिए लेकिन एक प्रेरणा का सूत्र है। तो आइए मिलते हैं सभी से। सबसे पहले डॉक्टर निवेदिता श्रेयांस जो एक एजुकेशनिस्ट हैं, सीमा सिंह जी जो मेघाश्रय एनजीओ चलाती है और सुजैन मेमन जो एक वकील है। अमीषा जी जो एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं, सीमा शर्मा जो एक एंटरप्रेन्योर है, डॉक्टर लीना गुप्ता जो एक डॉक्टर हैं, शिल्पा भगत जो एक फिटनेस एक्सपर्ट हैं। निवेदिता जी, शुरुआत करती हूँ आपसे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बारे में आपका नजरिया क्या है?
महिला दिवस एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, पूरे दुनिया भर में इसे मनाया जाता है। मैं उस समय का इंतजार करती हूँ और ड्रीम करती हूँ कि हमें यह दिन नहीं मनाना पड़े, because each and every day महिला दिन होना चाहिए, ईच एंड एवरी डे महिलाओं का सम्मान होना चाहिए। एंड मैं एजुकेशन फील्ड से हूँ और मैं देखती हूँ लड़कियाँ इतनी इंटेलिजेंट है, इतनी सिंसियर है अपने एफर्ट्स में और पढ़ाई में। महिलाओं को पता है सीखने और सिखाने का महत्व क्या है। तो मुझे लगता है महिला ऑलरेडी अंदर से काफी स्ट्रांग है, अगर एजुकेशन का उनको सपोर्ट मिल गया तो वो तो चमत्कार कर जाए।
सीमा जी, सफल महिलाओं किस तरह से समाज में अन्य महिलाओं को लेकर आगे बढ़ सकती है? और सवाल ये भी उठता है, क्या महिला महिला का समर्थन करती है? आपको क्या लगता है?
एक महिला दूसरी महिला को मदद जरूर करना चाहिए और खास करके जो सक्षम महिलाएँ हैं, जो शिक्षित महिलाएँ हैं और जो अंडर प्रिविलेज महिलाएँ हैं जिनको वो मौका नहीं मिला है कि वो अपनी प्रतिभा और अपनी चीज़ों को आगे लाए, उनको मदद करें। और हम लोग बोलते हैं ना कि एक दूसरे को सपोर्ट करके हम ऊँचा उठ सकते हैं। बोलते हैं हजारों फूल चाहिए एक माला बनाने के लिए, हजारों दीपक चाहिए एक आरती सजाने के लिए, हजारों बूंद चाहिए समुद्र बनाने के लिए, पर एक स्त्री अकेले ही काफी है घर और समाज को स्वर्ग बनाने के लिए। तो इस वीमेंस डे पे महिलाओं से यही निवेदन करूँगी कि महिलाओं को समर्थन करें, उन्हें आगे लाएँ।
बहुत अच्छा, वेरी नाइस। सुजैन जी, आप एक बहुत ही प्रसिद्ध लॉयर हैं, एक वकील हैं। आपका संघर्ष किस तरह से प्रेरणा बन सकता है अन्य महिलाओं के लिए? क्या कोई उदाहरण है?
मेरी नज़र में हर महिला एक सिपाही है जो हर रोज़ कोई ना कोई जंग लड़ रही होती है बिना किसी हथियार और।
कोई अवार्ड, कोई एक्नॉलेजमेंट कुछ नहीं होता है उसके पास, मगर फिर भी वो लड़ती है रोज़ और रोज़ जीतती है। तो उसे इस जीत की मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी। हर महिला से ये कहूँगी कि अपने अंदर की हिम्मत को जोड़े और पढ़ाई या जो भी हुनर आपको अक्वायर करना हो उसके लिए कोई उम्र नहीं है। Please go ahead, gather that courage.
Nivedita ji, ये एक पुरुष प्रधान मानसिकता है कि महिला सिर्फ ये करना चाहिए या वो करना चाहिए या घर बैठना चाहिए, एक स्टीरियोटिपिकल माइंडसेट होता है। बहुत कम महिला हैं आज जो राजनीति में भी हैं, बहुत कम महिला हैं जो सक्रिय रूप से कॉर्पोरेट वर्ल्ड में नंबर वन और टू पोजीशन में हैं। आपकी क्या राय है इस मुद्दे को लेके?
मेरे ख्याल से ये जो आइडिया है that woman is weaker than man is totally not acceptable to me because अगर आप uh, इतिहास में चले जाए तो जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई है, झांसी की रानी, ये सारे जो वॉरियर्स थे इन्होंने इतनी अच्छी तरह से जंग लड़े हैं उनके अपने अपने प्रोविंस के लिए, बल्कि बच्चों को अपने कंधे पे रख के उन्होंने वॉर किया है और वो जीते हुए हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छा योगदान दिया है। तो मुझे लगता नहीं कि वुमेन फिजिकली तो वीक है, इनफैक्ट वो भगवान का उनको वरदान है कि इमोशनली भी बहुत स्ट्रांग है, because वो एक माँ भी है। जब एक औरत माँ बनती है तो उसका एक अलग ही शक्ति रूप होता है औरत का, तो वो उनके पास ऑलरेडी है। तो ये जो आइडिया है of physical weakness is not there. And हमारी सारी महिलाएं जैसे आप देखती हो, मैरी कॉम है, पीवी सिंधु है, और सारे जो इंडिया के बड़े बड़े प्लेयर्स है वो टॉप कर गए हैं इन द वर्ल्ड. सो ये आइडिया से हमें बाहर निकलना है कि महिलाएं वीक है और in fact they are doing much better than men.
Seema ji, आपके लाइफ में कौन सा ऐसा एक्सपीरियंस था जिसके वजह से आपने मेघाश्रय और शिक्षा के प्रति काम की?
हमारे देश में अभी भी महिलाएँ जहाँ एक टॉप में मुकाम रखती हैं, वहीं हमारे समाज में बहुत सारी महिलाएँ हैं जो संघर्ष कर रही हैं अपना एक स्थान बनाने के लिए, एक अपना सम्मान पाने के लिए। तो मैं एक ऐसी जगह से बिलोंग करती हूँ जहाँ पे महिलाओं के उत्थान के लिए बहुत सारे कार्य करने हैं और वो लोग सक्षम हैं, बट शिक्षा की कमी के वजह से वो लोग बहुत ही पीछे रह गई हैं। तो मुझे लगता है कि हम लोग सबको मिलकर हर लेवल के महिलाओं को समर्थन देना चाहिए और उनको आगे लाना चाहिए।
Suzanne ji, as a lawyer do you feel कि मौका बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अपॉर्चुनिटी नहीं है तो आप आपका टैलेंट हुनर कैसे दिखा सकते हैं, या कोई अन्य अनुभव आपके हिसाब से?
सो मौका तो मैं नहीं मानती कि अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, अपॉर्चुनिटी बनानी पड़ती है, मौका ढूंढना पड़ता है। हम पर कभी-कभी बुरा वक्त आता है, कभी अच्छा वक्त चलता है। उन दोनों वक्त का आप कैसे इस्तेमाल करते हो, उस एनर्जी को आप किस डायरेक्शन में ले जाते हो, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप ये बैठ के घर पर रोएंगे कि मेरा तो बहुत मुश्किल है, मुझे ये तकलीफ़ है या जो भी है। रादर अगर वही समय आप ये सोचे कि मैं अपने आप के लिए इस वक्त में क्या अपॉर्चुनिटी हो सकता है, वो छोटी सी चीज़ है, कहीं बाजू में जाकर सिलाई सीख ली या आ, कुछ छोटा कोर्स कर लिया या बड़ी डिग्री हासिल कर ली।
Vocational training
औरतों की तकलीफ़ मेरी फ़ील्ड में स्पेशली मैंने देखी है, जहाँ पे अच्छे से अच्छी फैमिली की औरतें आती है, डोमेस्टिक वायलेंस, डिवोर्स, तो ऑफ कोर्स स्ट्रगल औरतों की लाइफ में बेशुमार है, मगर हमें उससे आगे बढ़ना है, उसे अपनी ज़िंदगी नहीं बनानी है, उसे ज़रिया बनाना है और उससे आगे बढ़ना है। बस यही मेरी अपील है and I am very sure, very confident कि हर औरत ये कर सकती है और आगे बढ़ सकती है। क्यों हम डिपेंडेंट रहे फैमिली, हस्बैंड या किसी पर भी।
या
Let's get up, collect our self and move on in life.
right Doctor Nivedita कहते हैं कि एक महिला तब आत्मनिर्भर है जब उनको शिक्षा और सुरक्षा मिलता है, और ये आत्मनिर्भर रहना यानी कि फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बहुत ही ज़रूरी है। क्या आप मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय आत्मनिर्भर दिवस भी बहुत ज़रूरी है?
बहुत ही सुंदर आइडिया है, बहुत ही बढ़िया आइडिया है। आत्मनिर्भर होना बहुत ही ज़रूरी है और अगर महिलाएँ बन जाए तो पूरी दुनिया एक बहुत ही डेवलपमेंटल स्टेज की ओर चली जाएगी।
सीमा जी, आपने एक कविता लिखी है, तो आपकी कविता।
ये जो कविता है एक औरत की शक्ति को यहाँ पे सामने लाया है, जो हम सब औरतें बहुत ही शक्तिशाली हैं। आया समय उठो तुम नारी, युग निर्माण तुम्हें करना है, आजादी की खुदी नींव में तुम्हें प्रगति पथ भरना है। अपनों को कमजोर न समझो, जननी हो संपूर्ण जगत की, गौरव हो अपनी संस्कृति की, आहट हो स्वर्णिम आगत की, तुम्हें नया इतिहास देश का अपने कर्मों से रचना है।
बहुत अच्छा। आप एजुकेशनिस्ट हैं, तो आप एज एन एजुकेशनिस्ट महिलाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं निवेदिता जी?
एजुकेशन एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारे जीवन में और मैं ये अपील करना चाहूँगी सबको कि महिलाओं को एजुकेशन में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन देते रहे, क्योंकि अगर महिला सीखती है तो उसकी फैमिली भी इम्प्रूव होती है, डाउन होता है पॉवर्टी रेट, इकोनॉमी इम्प्रूव होती है। एक healthy lady of the house अपने परिवार का अच्छा ख्याल रख सकती है। तो I think बहुत सारे फायदे हैं एंड अभी बहुत वक्त बहुत इंपॉर्टेंट आया कि government must pay more and more attention to the education of girl child, which will make Bharat and maybe all over the world एक stronger place to live in with harmony, love and understanding.
Amisha Vora ji, आप एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं और स्टॉक मार्केट्स में बहुत सक्रिय है। अमीषा जी, आपसे जानेंगे कि स्टॉक मार्केट और फाइनेंस की दुनिया से महिला बहुत दूर रहती है, क्या उनको पास जाने की जरूरत है?
मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा जरूरत है। दो वजह है उनकी।
बताएं।
एक तो महिला का जो नेचर है वो फाइनेंशियल मार्केट्स में बहुत ही सूटेबल है, क्योंकि महिला हमेशा सोचती है, रिस्क और रिटर्न देखती है, थोड़ा सा कसती है, फिर डिसीजन लेती है। तो ये फाइनेंशियल मार्केट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये नेचर होना। और उससे भी इंपॉर्टेंट चीज कि महिलाएं अगर खुद के या अपने परिवार के सेविंग्स को अगर ढंग से इन्वेस्ट करे तो वो वेल्थ में क्रिएट हो जाता है और उससे वो खुद, उनका परिवार और उनकी जनरेशन सभी बहुत ही निश्चिंत रह सकती है आत्मनिर्भर भी हो सकती है।
और आत्मनिर्भर हो सकता है।
इसलिए मैं कहूंगी कि हर एक स्त्री को अपने ऊपर के विश्वास से कि ये वो कर सकेगी, वो 15 साल के हैं, 25 के हैं, 35 के हैं या 55 के हैं, ये जर्नी जरूर चालू करना चाहिए खुद के और फैमिली के सेविंग्स को वेल्थ में कन्वर्ट करने का।
सीमा शर्मा जी, आपकी जो कहानी है बहुत ही दिलचस्प है क्योंकि आप एक गृहिणी थी और आप अभी एक एंटरप्रेन्योर हैं। हैप्पीनेस is homemade आपका ब्रांड है। आपकी शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे अन्य महिलाओं को आप प्रेरणा देंगे?
एक सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देना चाहूँगी कि आपने मुझे ये मौका दिया आज यहाँ पर आने का और अपनी कहानी बताने का, जिससे शायद कुछ थोड़े में मैं दूसरी महिलाओं को भी इंस्पायर कर सकूं या प्रेरित कर सकूं कि उम्र के किसी भी पड़ाव में अगर आप चाहे तो अपना कोई भी छोटा सा व्यवसाय घर से कभी भी किसी भी उम्र में शुरू कर सकते हैं, जो कि मेरी कहानी है। मैंने उम्र के इस पड़ाव में आके ये जाना कि घर से अगर मुझे एक अपना छोटा सा व्यवसाय चलाना है जिससे मैं कुछ और लोगों को भी काम दे सकूं और खुद भी अपने बल पर आत्मनिर्भर बन सकूं, ये मैंने जाना अपने आप को। और मेरा जो ब्रांड है हैप्पीनेस is homemade, जो कि वीगन ग्लूटेन फ्री बेकिंग और सेवरीज बनाते हैं, और इससे अपना एक अस्तित्व मैं ढूंढ पाई हूँ। और जैसे कि कहते हैं कि हर पुरुष की सफलता के पीछे एक महिला का हाथ होता है, वैसे ही मैं कहूंगी कि हर महिला के सफलता के पीछे भी एक महिला का ही हाथ होता है। तो हम्म। मेरे ये ब्रांड का हैप्पीनेस is homemade का नाम भी मेरी बड़ी वाली बिटिया है जिनीशा शर्मा ने दिया था, और मेरे कुछ फ्रेंड्स और मेरे बच्चों ने मुझे प्रोत्साहन दिया, इस उम्र में भी आके आप इतना अच्छा बेकिंग कर रही है तो आप यहाँ से अपना कुछ एक छोटा सा व्यवसाय अपनी खुशी के लिए, अपने लिए आप शुरू कर सकते हैं।
डॉक्टर लीना गुप्ता, आप एक बहुत ही प्रसिद्ध डॉक्टर हैं, डायग्नोस्टिक सेंटर चलाती हैं। मैं आपको दो सवाल पूछना चाहती हूँ। सबसे पहले, क्या इंटरनेशनल महिला दिवस का कोई मान्य रहता है और क्या महिला महिला का समर्थन करती है?
महिला दिवस बहुत ही महत्वपूर्ण है। समाज में काफ़ी परिवर्तन आया है, पर बहुत ऐसी जगह है जहाँ अभी भी महिलाओं को उचित सम्मान नहीं मिलता। मेट्रोस में शायद ज़रूरत कम हो, पर मेट्रोस की महिलाओं को भी याद रखना चाहिए कि उनकी बहुत बहनें हैं जिन्हें अभी भी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती। It's a long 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 way to go. इस दिन हमें चर्चा करना चाहिए सिर्फ महिलाओं के साथ ही नहीं, पर पूरे समाज के साथ। इस दिन हमें ये सोचना है कि हम पूरे साल कैसे बिहेव करेंगे, कैसे एक दूसरे के साथ देंगे। हर दिन महिला दिन है और ये दिन हमें सिर्फ ये याद दिलाने के लिए है।
शिल्पा भगत, आप एक फिटनेस फ्रीक हैं, एक लाइफ कोच हैं। आप हमें बताइए कि समाज से क्या अपेक्षा रहती है एक महिला से?
मैं कलकत्ते से हूँ, एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली में मेरी शुरुआत हुई थी। जब आप एक कंजर्वेटिव फैमिली से होते हो, मिडिल क्लास फैमिली से होते हो, तो संघर्ष थोड़ा ज़्यादा होता है फॉर इवन स्मॉल थिंग्स। तो उस समय मुझे ये पता था कि मुझे education, you know, it's my only ticket towards wellness, towards growth. तो इसीलिए मैंने बहुत पढ़ाई की, लाइक लिटरली गीक की तरह, बट you know उसकी वजह से मैं अपना एमबीए कर पाई, मैं अपना, मैंने कॉर्पोरेट बैंकिंग करी एचडीएफसी बैंक के साथ, एंड उसके बाद जब चांस मिला तो मिसेस इंडिया भी बनी और मैंने रियलाइज़ किया कि कोई भी काम या कोई भी दर्जा छोटा या बड़ा नहीं होता। जब एज अ गीक मुझे लगता था कि जो लड़कियां फैशनेबल होती हैं, you know, वो बहुत ईजी है, बट जब मैंने फैशन परस्यू किया, मैंने रियलाइज़ किया कि it's a lot of hard work, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत डिसिप्लिन चाहिए। सुबह उठ के आप एक्सरसाइज करो, रात को टाइम से सो, ढंग का खाना पीना खाओ, इट इज़ नॉट ईजी, मगर ये सब कुछ पॉसिबल है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं, you know, जो आपका एक ऑर्बिट होता है उसके एक एंड से दूसरे एंड तक मैंने लिटरली ऑसिलेट किया है और मैंने देखा है और अनुभव किया है कि हर एक चीज़ की अपनी अहमियत होती है और अगर आप अपना मन लगाकर वो करो, so impossible is really nothing, it's just in the mind. And fitness is very close to my heart. You know, मेरे हस्बैंड ने मुझे एहसास दिलाया कि मैं अपने फैमिली की एंकर हूँ। अगर मेरी तबीयत ठीक है, मेरी मेंटल हेल्थ ठीक है, फिजिकल फिटनेस ठीक है, तो मेरे आसपास के सारे लोग ठीक रहते हैं। जिस दिन मेरा मूड खराब होता है, पूरी फैमिली, लाइक घर पे नौकर चाकर डर जाते हैं कि पता नहीं आज मैडम को क्या हो गया है। बच्चे बोलते हैं कि मैं दूर ही रहूँ, पता नहीं मम्मी से डांट पड़ेगी शायद। तो my husband keep saying कि शिल्पा तुम खुश रहो, हम फिर सब खुश हैं। एंड इसीलिए मेंटल फिटनेस और फिजिकल फिटनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी एक आदमी जब बीमार पड़ जाता है आपकी फैमिली में, आपको पता है कि आपकी पूरी रूटीन खराब हो जाती है। तो इसीलिए it's very important, I think, that foundation.
Amisha Vora ji, वापस आती हूँ आपके फाइनेंशियल मार्केट्स पे।
आप क्या कहेंगे आज अंतर्राष्ट्रीय दिवस पे उन महिलाओं के लिए जो सोच रहे हैं कि अपने खाते में सौ रुपया है, पाँच सौ रुपया है, पाँच हजार है, वो कैसे आगे बढ़े?
देखिए, जिस तरह से कोई भी पैसा कमाने के लिए कुछ स्किल, कुछ जानकारी होना जरूरी है, ये फील्ड में ऐसा है कि जानकारी लेना है पर साथ में अनुभव भी लेना है, क्योंकि जो पैसा इन्वेस्ट करके पैसा बनाने का काम है उसमें सबसे ज्यादा खुद का मेंटल डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो अनुभव के बगैर नहीं आ सकता। पर एक चीज मैं जरूर कहूंगी कि सौ रुपया हो, पांच सौ रुपया हो, पांच लाख हो या पचास लाख हो, आज जो वो पैसे की कीमत है वो कल कम हो जाएगी। अगर वो पचास लाख भी है उसका परचेजिंग पावर कल कम हो जाएगा। सो इसलिए ये जरूरी है कि उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करो, जिस हिसाब से भाव बढ़ते हैं उससे ज्यादा आपको रिटर्न दे दे, ये बहुत ही जरूरी है।
सीमा जी, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाना क्या जरूरी है?
हाँ, मुझे बिल्कुल ये लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो कि हम 8 मार्च को सब मिलकर सेलिब्रेट करते हैं, वो बिल्कुल सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि भारतीय संस्कृति, परंपरा, संस्कार भी इसका समर्थ करता है।
क्यों?
और कहा भी गया है कि यत्र नार्यस्तु पूज्यते रमणते तत्र देवता, अर्थात जहां नारी की पूजा की जाती है, उसका सम्मान किया जाता है, वहां देवताओं का वास होता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को मनाने के पीछे का लक्ष्य है समाज में महिलाओं को बराबरी का अधिकार देना और समाज में उनकी भागीदारी को बढ़ावा देना। एक महिला इतने सारे जीवन जीती है, बेटी, बहन, पत्नी, माँ, और इस दिन हम नारीत्व का जश्न मनाते हैं और महिलाओं की अद्भुत अदम्य साहस और बलिदान की सराहना करते हैं। माँ, बहनों और महान महिला मित्रों के बिना मनुष्य अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकता। महिलाएं परिवार बनाती है, परिवार से घर बनता है, घर समाज बनाता है और समाज से देश का निर्माण होता है। इसका सीधा सीधा अर्थ यही है कि महिला का योगदान हर जगह है। महिला की क्षमता को नजरअंदाज करके समाज की कल्पना करना ही व्यर्थ है। सो शिक्षा और महिला सशक्तिकरण के बिना परिवार, समाज और देश का विकास नहीं हो सकता। तो मेरे हिसाब से यह दिवस हमें खूब जोरों शोरों से मनाना चाहिए।
एक ही दिन या हर दिन अमीषा जी?
मेरा मानना है हर दिन। मैं एक जरूर मौका लूंगी ये बताने के लिए कि एक महिला जो माँ है, जो दादी है, जो नानी है, वो सभी, मैं सिर्फ ये नहीं कहूंगी कि दूसरी महिला को सपोर्ट करती है, बट किस तरह से दूसरी महिला का ग्रोथ या प्रोग्रेस अटकाती है। आज ये टॉपिक भी मैं लेना चाहूंगी और रीजन ये है, खुद माँ, आप सोचो कि मेरी बेटी पढ़े बहुत, मेरी बेटी भी क्लास में फर्स्ट नंबर आए, पर जैसे वो 21 साल की उसकी शादी करा दो, ये कहाँ की बराबर बात हो गई? आपने क्यों उसको मौका नहीं दिया कि वो इतनी पढ़ी लिखी है तो, तो कुछ कमा सके? आप दादी हो और आप घर में यही बोलते रहते हो कि पढ़ना क्या है लड़कियों को, लड़कियों को तो घर का काम करना है। क्या ये सही अंदाज है? तो किसने महिला को तकलीफ दी? दूसरी महिला ने। और आप माँ हो, आप अपने बेटे को ज्यादा मौका देते हो और अपनी बेटी को कम मौका देते हो। किसने ये पुरुष के दिमाग में डाला कि तू स्पेशल है इसलिए तू पहले खाएगा या तू पहले पढ़ेगा फिर लड़की करेगी? सो ये हम सभी महिलाओं को हर दिन याद रखना है कि हम कहीं किसी और दूसरी महिला जो या तो अपनी बेटी है या तो किसी और की बेटी है, उसका कहीं नुकसान न कर दे हमारी संकुचित मान्यताओं से। इसलिए ये रोज होना चाहिए।
डॉक्टर लीना, क्या आप मानते हैं कि महिला महिला का समर्थन करती है या नहीं करती है?
वैसे मैं इस बात को मानती हूँ कि यदि समाज में ही एक गलत समझ हो तो यही गलतियां लेडीज भी करेंगे। फाइनली ये भी समाज का ही हिस्सा है। ये इतना सिंपल नहीं है कि पुरुष महिला को नीचा दिखाते हैं या महिला महिला का शोषण करती है या महिला महिला का आंख बंद करके सपोर्ट करते हैं। महिलाओं को देखने का जो नजरिया है उसका प्रॉब्लम समाज एज अ होल में है, जो धीरे धीरे बदल रहा है, पर frankly it has to be accelerated, it has to be expected.
Shilpa ji, आपका क्या राय है? क्या महिला महिला का समर्थन करती है या फिर?
अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोलूं तो मुझे आज तक बहुत सपोर्ट मिला है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, स्पेशली my mother, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। जब आप एम्पथाइज करते हो सिचुएशन से, जैसे मैंने आपको बताया कि मुझे पता था कि मुझे क्या नहीं चाहिए, मेरी मम्मी ने भी you know probably ये रियलाइज किया कि मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी ये लाइफ जिए जो मैं जी रही हूँ, इसीलिए उन्होंने मुझे बहुत प्रेरित किया, उन्होंने मुझे बहुत इनकरेज किया कि मैं अपने विंग्स फैलाऊं और उड़ूं। तो I think ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे, डिपेंड करता है आपके आसपास कौन से लोग हैं, और ये आपके डिटर्मिनेशन पे भी डिपेंड करता है। अगर आप डिटर्मिन्ड हो तो कोई भी आपके सामने बाधा नहीं ला सकता। ये मेरा पर्सनल, मेरा निजी ओपिनियन है। तो it is not about man और woman, it is about who you are and what you want.
मैं अंत में पूछना चाहती हूँ कि महिला एक इम्पैक्ट कैसे बना सकते हैं स्वयं के लिए और अन्य महिलाओं के लिए जो इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं हमारे विविध भारती पे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे।
शाइना जी, मैं यहाँ पर एक दो इंसिडेंसेस मेरी खुद की करियर जर्नी के कहूंगी। मैं फाइनेंशियल फील्ड से हूँ तो मेरे क्लाइंट्स यूएस में भी है, एशिया में भी है, एंड समझो कि पांच टका महिलाएं काम करती होगी, 95% पुरुष है। पुरुष जब दूसरे पुरुष से काम करता है तो वो ड्रिंक कर सकता है, वो कोई भी टाइम पे मिल सकता है, महिला को थोड़े कंस्ट्रेंट होते। वो फील्ड में मैं three years consistently best sales person from India रही। और मैं आपको वो भी कहूंगी कि मैं ड्रिंक तो करती नहीं हूँ, पर मेरे क्लाइंट, मैं जैन हूँ तो मैं अगर बॉस्टन जाऊंगी तो वहां ढूंढ के रखते थे कि कहाँ पर इसको जैन खाना मिलेगा। अब मैंने ये पोजीशन क्यों बनाई? क्योंकि मैंने सोचा कि मेरे पास वो स्ट्रेंथ नहीं है जो एक पुरुष को पुरुष के साथ नेटवर्किंग करने के लिए। तो मैंने अपना होमवर्क, अपना एनालिसिस इतना स्ट्रांग बनाया कि मेरी आधा घंटे की meeting client would sit for one and half hours to listen to me. So मैं ये मैसेज जरूर देना चाहूंगी हर एक वो लड़की को कि आप कहाँ से जर्नी चालू करते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हर चीज का एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है। पर अगर आपका माइंड क्लियर है कि आपको पहुंचना कहाँ है तो आपको कोई रोक नहीं सकता। आप खुद आपके प्रिंसिपल बना सकते हो और ये पूरी दुनिया सब कुछ आपकी लाइन में बैठ जाएगा अगर आप आपके एफर्ट्स पे फोकस रहो और आप खुद कोई एक्सक्यूज ना ढूंढो। तो मुझे नहीं लगता कोई हमको रोक सकता है।
बहुत अच्छा संदेश अमीषा जी। तो कहने का तात्पर्य है कि एक्सक्यूज मत दीजिए, बेचारी का टैग मत इस्तेमाल कीजिए, दिखाइए आपकी क्षमता और कितने सक्षम हो आप। सीम, सीमा जी, आपका क्या संदेश है?
एकदम सही।
अगर आप में लगन है, आप में मेहनत करने की इच्छा है, आगे बढ़ने की इच्छा है, कोई भी एक्सक्यूज नहीं देकर अगर आप दिल से चाहे कि मुझे कुछ करना है अपने लिए, अपनी खुशी के लिए, आत्मनिर्भर होने के लिए, तो आप किसी भी समय कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि मेरी सफलता के पीछे मैं अपनी बेटी और अपने खास दोस्तों को, जिन्होंने मुझे प्रोत्साहन दिया, एनकरेजमेंट दिया कि नहीं आप शुरू करिए, तो आज मैं एक छोटा सा व्यवसाय अपने घर से चलाती हूँ जिसमें मैं कितनी महिलाओं को जॉब दे सकती हूँ, इस बात की मुझे बहुत बहुत खुशी है। तो महिलाएं पुरुष की प्रगति के और सफलता के पीछे तो है ही, पर महिलाएं महिलाओं की सफलता के लिए भी खड़ी रहे तो हमारा देश कहाँ होगा।
बहुत अच्छी बात सीमा जी। डॉक्टर लीना गुप्ता, आप इस क्षेत्र से हैं जहां महिला और पुरुष दोनों को एक सम्मान भी मिलता है एज डॉक्टर्स। क्या आपको लगता है कि आज कुछ काम करने की आवश्यकता है एज अ प्रोफेशनल डॉक्टर, या आपको लगता है कि जो हमें करना था हमने कर दिखाया?
अभी मैं सब महिलाओं को बोलना चाहूँगी कि जब भी मेरे पास जब महिलाएं आते हैं, पेशेंट्स आते हैं, तो मैं उनको पहले चीज़ यही बोलती हूँ कि पहले अपना ध्यान रखो, पहले यही एडवाइस करती हूँ, उसके बाद परिवार का ख्याल करते करते अपना हेल्थ खराब मत करो। फाइनली हम सब जानते हैं कि हम सब लेडीज़ कितना मल्टीटास्क करते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब एक स्ट्रॉन्ग पेशेंट आते हैं मेरे पास and she is able to get her whole family and say कि मैं इस इनके लिए आई हूँ, मेरे हस्बैंड के लिए आई हूँ, मेरे बच्चों के लिए आई हूँ। जब वो खुद आती है बहुत वीक, तो मैं उसको अलग से बुला के बोलती हूँ कि नहीं, you should Never become a burden to your husband, because जो हम लोग कर सकते हस्बैंड्स नहीं कर पाते हैं। थोड़े दिन के लिए एक बार, दो बार, तीन बार आएंगे तुम्हारे साथ, लेकिन उसके बाद वो थक जाएंगे, because they are not made to take care of others, but we are made to take care of others, so we should take care of ourselves first. So another way जो मैं इम्पैक्ट कर सकती हूँ सिर्फ महिलाओं के लिए ही नहीं पर पुरुषों के लिए भी, उन्हें भी समझना चाहिए कि एक स्ट्रॉन्ग महिला परिवार के लिए कितना कंट्रीब्यूट कर सकती है। महिला को अवसर प्रदान करके परिवार को ही मजबूत किया जाता है। कोई परिवार अपनी महिलाओं को यदि आगे बढ़ने से रोकता है तो वो अपनी ही सबसे महत्वपूर्ण असेट को खत्म कर रहा है।
शिल्पा जी, आज हमने देखा है कि फिटनेस को लेके बहुत सारे महिला सक्रिय है, जो पहले नहीं था। हमेशा त्याग, बलिदान करना, ये सोचना कि परिवार के लिए पहले, सबके लिए पहले और फिर हमारे लिए लास्ट।
राइट।
क्या ये वातावरण बदला है और और भी बदलेगा, और इससे क्या इम्पैक्ट हो सकता है हमारे समाज पे?
शाइना जी, इंग्लिश में एक सेइंग है, the hands that can rock the cradle can rule the world. इसका मतलब है कि जो हाथ इतने बुलंद हैं कि एक बच्चे को संभाल सकते हैं, उसको झूला दे सकते हैं, वो दुनिया को भी रूल कर सकते हैं। एंड ये मैं स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ कि अगर हम महिलाएं अपना ध्यान रखें पहले, there has been a big shift, society में बहुत बड़ी शिफ्ट हो रही है एंड मुझे लगता है कि इसी वजह से सोसाइटी काफ़ी प्रोग्रेस भी कर रही है। मुझे ऐसा लगता है कि फिजिकल और मेंटल फिटनेस इंटरकनेक्टेड है और अगर घर की जो एंकर है, which is in every household एक महिला होती है, अगर वो फिट है मेंटली, फिजिकली, इमेजिन उस घर की नींव कितनी कितनी ज़्यादा मजबूत है। तो I really believe कि फिटनेस is very important. हम अपने सबसे बड़े क्रिटिक होते हैं, हमें अपने आप को डाउट करना बंद करना होगा, हमें बिलीव करना होगा कि हम जो सोच रहे हैं वो बुलंद है एंड वो इम्पोर्टेंट है।
सो वेल सेड। बहुत बहुत धन्यवाद अमीषा वोरा, सीमा शर्मा, डॉक्टर लीना गुप्ता और शिल्पा भगत। ऐसी हुनरमंद स्त्रियां आज हमारे साथ है जिन्होंने एक मंजिल तय की है और आज ना केवल अपनी मंजिल पर पहुंची है बल्कि औरों के लिए भी प्रेरणा बन चुकी हैं। स्त्री एक साथ कई काम कर सकती है, ये काबिलियत सिर्फ एक महिला रखती है। अपने जिम्मेदारियों के साथ साथ अलग पहचान बनाना आसान नहीं है, लेकिन सफलता के साथ साथ महिलाओं ने आज दिखाया कि एक महिला एक अन्य महिला का समर्थन भी कर सकती है। आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे आप सबको हार्दिक बधाई और शुभकामना। मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार।